जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास में मैं आप लोगों को झारखंड की जनजातियों से संबंधित एक्स्ट्रा इफेक्ट वाले क्लास देने वाले हूँ। इसके पहले भी मैंने ऐसे क्लास दिए हैं जिसमें मैंने आप लोगों को मुंडा जनजाति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट बताए हैं, कुछ महत्वपूर्ण शब्दार्थ बताए हैं। उसी तरीके से आज की क्लास में मैं आप लोगों को उरांव जनजाति और संथाल जनजाति से संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट बताने वाले हूँ। ये आप लोगों के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हैं, क्योंकि ये आपकी एग्जामिनेशन की तैयारियों को और भी ज़्यादा मजबूत कर देगा। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और सबसे पहले हम लोग जानते हैं उरांव जनजाति के बारे में। उरांव जनजाति से संबंधित एक कथन है। कथन है क्या कि उरांव जनजाति नीच तथा अनावश्यक जाति समूह है। तो ये कथन किसका है जिन्होंने उरांव जनजाति के प्रति इस तरीके की बात कही है? तो एक पुस्तक आई थी जिसका नाम था एनल्स ऑफ रूरल बंगला। ये पुस्तक के लेखक है हंटर। हंटर ने अपनी इस किताब में उरांव जनजाति को कहा है कि उरांव जनजाति नीच और अनावश्यक जाति समूह है। मुझे ये फैक्ट मिले तो मैंने सोचा कि हो सकता है कि ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ दिए जाएं। कुछ और भी फैक्ट जो उरांव जनजाति से संबंधित है वो ये है कि रिजले और राय ने उरांव जनजाति से संबंधित विस्तृत जानकारी दी है और उन्होंने अपनी इस जानकारी देने के क्रम में ये बताया कि जो उरांव जनजाति हैं वो द्रविड़ मूल के जनजाति हैं, द्रविड़ प्रजाति के हैं वो उरांव। तो आपसे अगर प्रश्न पूछ दिया जाए कि निम्न में से किसने ये बताया कि उरांव जनजाति द्रविड़ प्रजाति की है, तो ये कहा है रिजले और राय ने। अब हम लोग कुछ ऐसे भी शब्दार्थ देखेंगे जो कि जहां से क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग जाने कि तोलोंग क्या होता है। उरांव जनजाति में तोलोंग किसे कहते हैं, अब हम लोग ये जानते हैं। तो उरांव जनजाति में तोलोंग वस्त्र को कहा जाता है। उरांव जनजाति में एक प्रथा होती है, वो है गोइयारों की प्रथा। जैसे आपको मैंने मुंडा जनजाति में जुगटोपा के बारे में बताया था, जुगटोपा समारोह, उसी प्रकार एक प्रथा है जो उरांव जनजाति में काफी प्रचलित है, वो है गोइयारो। इसमें क्या होता है कि कोई युवा लड़की, युवा उरांव लड़की, वो जीवन भर के लिए किसी को गुई बनाती है, उसको इसको इस मतलब ये इस कार, इस कार्यक्रम को, इस प्रक्रिया को गुइयारो कहते हैं। कोई लड़की जीवन भर के लिए उसको सखी या गुई बनाती है तो उसको गुइयारो कहते हैं। उरांव जनजाति में यदुर क्या होता है? यदुर, यदुर या जदुर, कहीं कहीं आपको जदुर भी मिलेगा। तो जदुर क्या होता है उरांव जनजाति में? तो उरांव जनजाति का सबसे ज्यादा लोकप्रिय नृत्य है। जदुर क्या है? लोकप्रिय नृत्य है उरांव जनजाति का।
फिर कुंदी किसे कहते हैं उरांव जनजाति में? कुंदी किसे कहा जाता है? देखिए, जब भी मैं क्लास लेती हूँ ना तो आप कॉपी और पेन लेकर के बैठिए साथ में, इसीलिए मैं इवनिंग में क्लास लेती हूँ ताकि आप ऑफिस से घर आ गए होंगे और आपको लिखने का भी मौका मिलेगा। तो आप कॉपी और पेन लेकर के बैठें और क्लास जब करें तो फिर आप इसको नोट डाउन करते रहें। एक शॉर्ट नोट्स भी तैयार होता है और साथ ही साथ ये जितना चीज़ मैं पढ़ा रही हूँ ये आपको लिखते लिखते ही याद हो जाएगा। और लिखने का भी हैबिट रखना होगा क्योंकि जब आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपको मुख्य परीक्षा भी लिखने हैं। तो ये माइंड मेकअप करके चलिए, लिखने का प्रैक्टिस आप अभी से ही कीजिए। एक शॉर्ट नोट्स तैयार कीजिए, एग्जामिनेशन में आपको बहुत काम आने वाले हैं। अब देखिए कुंदी किसको कहते हैं, तो उरांव जनजातियों के अस्थि विसर्जन स्थल को कुंदी कहते हैं। जैसे मुंडा जनजाति में शासन था जहां पर अस्थि का विसर्जन किया जाता था, मैंने आपको इसके पहले क्लास में बताया है। उसी तरीके से उरांव जनजाति में जहां पर अस्थि का विसर्जन किया जाता है उस जगह को क्या कहा जाता है, तो उसको कुंदी कहा जाता है, कुंदी। एक शब्द आता है फुलकी। उरांव जनजाति में फुलकी किसे कहते हैं, तो कुंदी के पत्थरों को फुलकी कहा जाता है। जैसे कि मुंडा जनजाति में शासन में पत्थर का टुकड़ा लगाया जाता है उस निशान के लिए, एक चिन्ह के लिए, उसी तरीके से कुंदी जो, कुंदी जो होता है, कुंदी में यानी कि जहाँ पर अस्थियों का विसर्जन होता है तो कुंदी के पास पत्थर, पत्थर जो लगाए जाते हैं तो उरांव जनजाति में उसको फुलकी कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? फुलकी कहते हैं। अगला जो शब्द है वो है हाड़बोड़ा। ये हाड़बोड़ा क्या है ये अब हम लोग जानते हैं। साल भर में क्या हाड़बोड़ा समारोह उरांव जनजाति में मनाया जाता है। जुगटोपा समारोह जिस तरीके से मुंडा जनजाति में, उसी तरीके से यहाँ हरबोड़ा समारोह है। इसमें साल भर में एक बार हड्डियां दफनाने का समारोह होता है। उसमें जिसकी मृत्यु होती है उसकी हड्डियों को दफनाने के लिए एक समारोह होता है, उसको कहते हैं हारबोड़ा समारोह। उरांव जनजाति जो है वो तीन बार शिकार पर निकलते हैं, तीन बार वो शिकार के लिए जाते हैं। तो ये कौन-कौन सा समय होता है, तो मार्च माह में ये निकलते हैं पहली बार शिकार पे, इसको फागु सेंद्रा कहते हैं। फागु सेंद्रा के लिए निकलते हैं कब, तो मार्च में, अभी इस समय जो आ रहा है मार्च का, होली के समय में। फिर अप्रैल में, अप्रैल से लेकर के मई माह तक ये लोग विसु सेंद्रा के लिए निकलते हैं, तीन बार शिकार के लिए निकलते हैं, एक अप्रैल से लेकर के मई माह तक। फिर सितंबर से अक्टूबर तक जब में जब ये निकलते हैं, इसको जेठ सेंद्रा के नाम से जाना जाता है। तो तीन बार ये सामूहिक शिकार, एक समूह बना करके ये शिकार के लिए निकलते हैं। तो ये हो गया उरांव जनजाति से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। उम्मीद है कि आपने इसको लिख भी लिया होगा और आपको अभी अभी याद भी हो गई होगी। समय अब ज़्यादा नहीं है कि आप क्लास देखें फिर उसके बाद दोबारा तिबारा रिपीट कर करके क्लास देखें। जो समय है उसका सही तरीके से यूटिलाइज करने का यही तरीका है, क्लास में कंसंट्रेशन भी बना रहता है। अब देखिए संथाल जनजाति, संथाल जनजाति से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम लोग देखेंगे।
उड़ाक बोंगा किसे कहते हैं संथाल जनजाति में? तो ये गृह के देवता होते हैं जिसको उड़ाक बोंगा के नाम से जाना जाता है। गृह देवता उड़ाक बोंगा। अब देखिए कई बार ऐसे मरांग बुरु, मरांग बुरु किस चीज के देवता हैं? तो ये पहाड़ के देवता हैं। तो इस तरीके के प्रश्न जो होते हैं पूछे जाते हैं। मरांग बुरु किसे कहते हैं, सिंह बोंगा किसे कहते हैं, सूर्य के देवता होते हैं सिंह बोंगा। मरांग बुरु पहाड़ के देवता होते हैं, ओड़ांग ओड़ाक बोंगा होते हैं गृह के देवता, घर के देवता होते हैं ये। मांझी थान, उस संथाल जनजाति में मांझी थान किसे कहा जाता है? तो ग्राम पंचायत की जहां पर बैठकें आयोजित की जाती हैं उसको मांझी थान के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर ग्राम सभा की बैठकें चलती हैं, उसको मांझी थान के नाम से जाना जाता है। जोहर थान किसे कहा जाता है? तो गांव का जो धार्मिक स्थल होता है उसको जोहर थान कहा जाता है। जैसे आ, आ, सरना स्थल जिसको बोलते हैं, जहाँ पे पूजा जनजातियों के द्वारा वो वहाँ पूजा पाठ पाठ किया जाता है। उसी तरीके से संथाल जन जनजाति का गांव गांव में जो धार्मिक स्थल होता है उसको जोहर थान के नाम से जाना जाता है। दाका उरु किसे कहते हैं? तो जन संथाल जनजाति दाल भात को दाका उरु कहते हैं। क्या कहते हैं? दाका उरु, यानी कि दाल भात। जोंडरा किसको कहते हैं? जोंडरा दाका, जोंडरा दाका किसे कहते हैं? तो मकई की दलिया को संथाल जनजाति जो है वो जोंडरा दाका कहते हैं। वास्किया किसको कहते हैं? तो जल जलपान को, सुबह की का जो ब्रेकफास्ट होता है उसको वास्किया कहते हैं। दोपहर के भोजन को संथाल जनजाति जो है वो माजवान कहते हैं। रात के भोजन को संथाल जनजाति कदोक कहते हैं। कदोक, कदोक रात के खाना हो गया, माजवान दोपहर का खाना हो गया, सुबह का जो नाश्ता हो गया बास्क्याक हो गया। संथाल जनजातियों में जो महिलाएं आभूषण को धारण करती हैं उसके भी अलग अलग नाम है। हाथ में पहनने वाला आभूषण अलग होगा, नाक वाला आभूषण होगा, पैर में पायल का आभूषण होगा, बिछिया का आभूषण, मतलब बिछिया अलग नाम से पुकारा जाएगा। तो अलग अलग नाम है संथाल जनजातियों में। अब देखिए यहाँ पर मैंने भाग किस किस भाग में कौन कौन सा आभूषण पहने जाएंगे, यहाँ आभूषण का नाम है, यहाँ वो भाग का नाम लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग जाने हाथ में, हाथ में पहनने वाला जो आभूषण है संथाल जनजाति में उसको क्या कहते हैं? सांखा तथा साकोम। सांखा और साकोम, मान लीजिए आपसे पूछा जाएगा साकोम कहाँ पहना जाता है, तो हाथ में पहनने वाला ये आभूषण है। बाह में खागा ये लोग पहन धारण करते हैं। गले में हंसुली और सकड़ी ये धारण करते हैं संथाल जनजाति के लोग। फिर कान में पानरा, पानरा पहनते हैं कान में। नाक में मकड़ी, नाक में पहनने वाला जो आभूषण है उसको मकड़ी कहते हैं।
पाँव में बांक बंकी कहा जाता है, पाँव में पहनने वाले आभूषण को बांक बंकी कहा जाता है। और पाँव की उंगलियों में जो बिछिया जिसको हम लोग बोलते हैं, उसको संथाल जनजाति बटरिया कहते हैं। मान लीजिए पिछली बार क्वेश्चन पूछ दिया गया था कि खोंगसो क्या है, तो बालों में लगाने वाला ये आभूषण है। आपको इसी तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर भी सॉल्व हो जाएंगे। अब आपसे पूछ दिया जाएगा बटरिया क्या है, तो आप अगर नहीं पढ़े होंगे, अगर मैं भी नहीं इसको पढ़ी रहती तो मुझे भी इसको इसके बारे में नहीं पता होता। तो बटरिया क्या होता है, तो ये पैर में, पैर की उंगलियों में पहने जाने वाला रिंग होता है, उसको बिछिया कहते हैं। तो वही बटरिया होता है, पाँव की उंगलियों में उसको पहना जाता है। और पुरुषों के द्वारा भी कुछ आभूषण धारण किए जाते हैं। तो पुरुष जो होते हैं हाथ में टीडोर को धारण करते हैं हाथ में, फिर बाह में खागा को धारण करते हैं और कान में कुंडल को धारण करते हैं। तो ये पुरुषों के द्वारा पहना जाने वाला आभूषण है संथाल जनजाति में। कुछ और भी अन्य फैक्ट हैं संथाल जनजाति से संबंधित, जैसे कि देखिए मैंने आपको मुंडा जनजाति में बताया था कि जो समाज है पितृसत्तात्मक है, लेकिन मतलब आर्थिक क्रियाकलाप में महिलाओं की भी भागीदारी होती है। और महिलाएं, अगर कोई महिला, कोई लड़की है या कोई बहन है, महिला है, तो अगर उसके पिताजी नहीं है तो अपने उत्तराधिकारी से उसको अपने रोजी रोटी के लिए, अपने खाने के लिए, रोजी रोटी तो नहीं कहेगा, हाँ उसको जीवन यापन के लिए वो पैसे या फिर उससे सहायता ले सकती है। तो ये चीज़ मैंने आपको मुंडा जनजाति में बताया था। संथाल जनजाति में कुछ कुछ इससे मिलता जुलता है। यहाँ भी समाज जो है संथाल जनजाति का वो पितृसत्तात्मक है। पैतृक संपत्ति पर जो पहला अधिकार होता है वो पुत्रों का होता है। अगर पहला जो अधिकार है पैतृक संपत्ति पर वो पुत्र का होता है, और अगर फिर उसके बाद अविवाहित पुत्रियों का होता है तथा अंततः पटीदारों का होता है। अगर पुत्र नहीं है तो पुत्रियों का दूसरा अधिकार होगा, अगर पुत्र और पुत्री नहीं है तो जो पटीदार होते हैं, जैसे गोतिया जिसको बोलते हैं, पटीदार बोलते हैं, तो वो उनका उस पर अधिकार हो जाएगा, तो हो जाता है। संथाल जनजाति में वधु मूल्य को पोन कहा जाता है। जैसे हम लोग मुंडा जनजाति में पढ़े थे कि वधु मूल्य को गोनोंग या पोन, ये कुरी गोनोंग कहा जाता है, उसी तरीके से वधु संथाल जनजाति में जो वधु मूल्य है उसको क्या कहा जाता है, तो पोन कहा जाता है। एक इन लोगों के यहाँ रस्म होता है जिसको कहते हैं चाचो छठियार, और एक बार एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, चाचो छठियार। चाचो छठियार से प्रतियोगिता परीक्षा में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो अब देखिए, जानते हैं हम लोग चाचो छठियार होता क्या है। विवाह से पहले चाचो छठियार मनाया जाता है। अगर किसी का विवाह होने वाला होता है तो उसके पहले ये रस्म होते हैं चाचो छठियार के। इसके लिए कोई उम्र अथवा दिन सुनिश्चित नहीं होता है, ऐसा नहीं कि इसी उम्र में होगा या फिर इसी दिन को होगा, ऐसा कोई सुनिश्चित नहीं होता है। इस संस्कार के द्वारा बच्चों को अपनी जाति प्राप्त होती है।
बच्चों को अपनी जाति प्राप्त होती है चाचो छठियार से ही। तो ये शादी के अक्सर समय भी हो जाता है या फिर कोई ऐसा निश्चित नहीं है, कभी भी आप इसको कर सकते हैं। तो उसके इस चाचो छठियार के रस्म के बाद बच्चे जो होते हैं वो जाति में शामिल हो जाते हैं। अब हम लोग संथाल जनजाति के विवाह के रस्म को देखेंगे। संथाल जनजाति में विवाह को बापला के नाम से जाना जाता है। मैंने आपको इसके पहले वाले क्लास में बताया था। अब विभिन्न विवाह के रस्म है होते, विभिन्न विवाह के तरीके हैं अलग अलग। अब ये किसके, इसका क्या तरीका है वो देखिए। जैसे संथाल जनजाति में सदाई बापला होता है, विवाह का एक प्रकार है सदाई बापला। अब इस प्रकार के विवाह किस तरीके से होते हैं अब हम लोग वो जानते हैं। इसमें क्या होता है कि वर वधु के पसंद के आधार पे इसको सुन, जो विवाह सुनिश्चित होता है उसको सदाई बापला कहते हैं। इसमें वर और वधु जो होते हैं वो राजी होते हैं शादी के लिए और उसके बाद विवाह हो जाता है, तो फिर उसको सदाई बापला कहते हैं। गोलाइटी विवाह किसे कहते हैं? गोलाइटी बापला विवाह को संथाल बापला कहते हैं। तो गोलाइटी बापला किसे कहते हैं अब हम लोग ये जानते हैं। ये गोलाइटी बापला प्रकार का जो विवाह होता है इसमें जिस परिवार में बेटी ब्याही जाती है उस परिवार से पतोह भी लाई जाती है। मान लीजिए कि ये वर है और ये वधू है, तो बेटी का ब्याह इस घर में हो रहा है तो इस वर की जो बहन होगी उसकी शादी वधू के भाई से होगी। तो इस तरीके का जो विवाह होता है उसको गोलाइटी विवाह कहते हैं। तो ये गोलाइटी बापला कहते हैं संथाल जनजाति में। अगला जो तरीका है विवाह का वो है टुनकी दिपिल बापला। अब टुनकी दिपिल बापला किस तरीके का विवाह है अब हम लोग ये देखते हैं। इस तरीके के विवाह में अक्सर गरीब परिवार के बीच में ये विवाह संपन्न होता है और कन्या को वर के घर ला करके सिंदूर दान करके विवाह संपन्न हो जाता है। गरीब परिवारों में अक्सर ऐसा होता है। कन्या को क्या किया जाता है, वर के घर में लाया जाता है और सिंदूर दान करके विवाह हो जाता है। तो इसको टुनकी दिपिल बापला के नाम से जाना जाता है। एक और विवाह का प्रकार है वो है धरती जवाई बापला। इसमें क्या होता है धरती जवाई बापला प्रकार के विवाह में, तो इसमें इस प्रकार के विवाह में पुत्रहीन व्यक्ति जो होते हैं, जिसके पास पुत्र नहीं है, तो वो कन्या के गांव जा करके उसे अपने यहाँ ले आते हैं और वधू के लिए उसमें पूर्ण मतलब कि नहीं देना पड़ता है। मान लीजिए लड़की है, बेटा हमारा नहीं है और हमारी बेटी ही है, तो वो क्या करते हैं कि कन्या के मतलब उसके गांव जा कर के अपने यहाँ उसको ले करके आता है। वधू के लिए पुण्य नहीं देना पड़ता है तथा विवाह के बाद दामाद को ससुराल में रहना पड़ता है। तो जो दामाद होते हैं वो ससुराल में रहते हैं और वो वधू मूल्य नहीं चुकाते हैं, वो आते हैं और ससुराल में ही रहते हैं।
तो इस तरीके के विवाह को धरती जवाई बापला कहते हैं। लड़की लड़की ही है बस, बेटा नहीं है, तो वो दामाद को घर जमाई बना लेता है और घर जमाई बन रहा जो दामाद होता है वो वधु मूल्य नहीं देता। जैसे मैंने आपको बताया कि जनजातियों में वधु मूल्य का प्रचलन होता है, लड़की, लड़के वाले को लड़की को दहेज देना, एक तरीके से दहेज ही कहेंगे इस मूल्य को, वधु मूल्य जो होता है तो वो देना पड़ता है। तो वो चीज़ नहीं देना पड़ता है इस वाले धरती जवाई बापला वाले विवाह में। अगला जो विवाह है वो है इतुत बापला। ये किस तरीके का विवाह है? तो इसमें क्या होता है कि जो लड़की के माता पिता होते हैं उसके पसंद के लड़के के साथ विवाह की अनुमति नहीं देते हैं, तो लड़का मेले अथवा किसी अवसर पर लड़की के माथे पर सिंदूर लगा देता है। इतुत बापला इसी को कहते हैं। मेला में जाता है, अगर लड़की के या लड़के के घर से परमिशन नहीं मिला विवाह का, तो लड़का क्या करेगा, वो मेला जाएगा या हाट बाजार जाएगा और उस लड़की को सिंदूर लगा के और वहीं पर विवाह कर लेता है। तो इसको इतुत बापला के नाम से जाना जाता है। अगला जो विवाह है वो है निर्विलोक बापला। निर्विलोक बापला किस तरीके का विवाह है? तो इसमें क्या होता है, लड़की जो होती है वो हट करके, जैसे इसके पहले मैंने आपको मुंडा जनजाति में हट विवाह बताया था, कुछ कुछ इसी तरीके का है इतुत बापला, निर्विलोक बापला। तो इसमें क्या होता है, लड़की जो होती है वो हट करती है और हट करके अपने पसंद के लड़के के घर जा करके रहने लगती है और फिर उसके बाद वर के साथ विवाह संपन्न करा दिया जाता है। तो ये विवाह हो गया निर्विलोक बापला। तो ये संथाल जनजाति में प्रचलित है। अगला जो विवाह है वो है बहादुर बापला। ये किस तरीके से होता है अब हम लोग ये जानेंगे। इस प्रकार के विवाह में लड़का लड़की जंगल में भाग जाते हैं और एक दूसरे को वो माला पहनाते हैं, फिर विवाह संपन्न हो जाता है। मतलब बहादुर बापला लड़का लड़की घर से भाग करके जाते हैं जंगल में और भाग जाते हैं और एक दूसरे को माला कर पहना करके वो विवाह संपन्न करते हैं। तो ये इस तरीके का बापला, बापला को बहादुर बापला के नाम से जाना जाता है। अगला जो बापला है वो है राजा राजी बापला। लड़का लड़की गांव के मांझी के पास जाते हैं, गांव का जो मांझी होता है उसके पास जाते हैं और गांव के जो बड़े बुजुर्ग लोग होते हैं उनके समक्ष, उनके सामने औपचारिक रूप से लड़की की स्वीकृति प्राप्त करके फिर वो विवाह संपन्न होता है। उसको राजा राजी बापला, जिस तरीके से कोर्ट मैरिज हुआ उसी तरीके से ये राजा राजी बापला होता है। फिर अगला विवाह है वो है सांगा बापला। अब ये किस तरीके से होता है? तो विधवा या तलाकशुदा स्त्री का विवाह अगर विधुर के साथ या परित्यक्ता व्यक्ति के साथ हो जाता है तो उसको कहते हैं सांगा बापला। जैसे कि मुंडा जनजाति में सगाई हो, सगाई होता है उसी तरीके से यहाँ पर संथाल जनजाति में सांगा बापला होता है। अगला जो विवाह का तरीका है वो है किरिंग जवाई बापला। अब ये किस तरीके से होता है? तो जब लड़की दूसरे पुरुष से गुप्त रूप से गर्भवती हो जाती है, लड़की गर्भवती हो जाती है, तो इस लड़की से विवाह के इच्छुक व्यक्ति जो इससे विवाह करना चाहता है तो उसको कुछ धनराशि दे करके उस शादी की जाती है, तो इसको किरिंग जवाई बापला कहते हैं। कुछ अन्य फैक्ट भी हम लोग जाने जो संथाल जनजाति से संबंधित हैं। तो इसमें क्या शब्द आता है? आरूप जोगा। तो आरूप जोगा शब्द जो होता है, इसका मतलब क्या होता है? इसमें क्या होता है कि पति के अगर बड़े भाई से स्पर्श हो जाए हो जाएगा, मतलब यानी कि जो जेठ होते हैं, पति का बड़ा भाई जेठ कहलाते हैं, अगर जेठ के साथ अगर स्पर्श हो गया, अगर टच हो गया, तो फिर उसको आरूप जोगा नामक प्रायश्चित करने का भी, जो महिला जो होती है जिसका जो जेठ से टच हो गई, तो उसको एक प्रायश्चित करना पड़ता है, वो प्रायश्चित आरूप जोगा कहलाता है। जाति जोम क्या होता है अब हम लोग ये जानेंगे। देखिए, आपको पता है कि संथाल जनजाति में जो सबसे कठोर सजा होती है उसको कहते हैं बिटलाहा। उसको सब, सब, सब सबसे कठोर सजा होती है बिटलाहा, समाज से उसको बहिष्कृत कर दिया जाता है। यदि कोई आ, मतलब किसी तरह का कोई गुनाह किया है, चाहे किसी के साथ गलत तरीके से यौन संबंध रखा है, जो, जो समाज में जिसको मना किया गया है, जो चीज़ मतलब निषेध है, अगर उसका पालन वो नहीं करता है तो उसको समाज से बहिष्कृत कर दिया जाता है। संथाल जनजाति में उसको बिटलाहा के नाम से जाना जाता है। तो जो बिटलाहा का रस्म होता है, बिटलाहा जो होता है, उसकी सजा प्राप्त अगर कोई बहिष्कृत व्यक्ति है, वो अगर फिर से समाज में आना चाहता है, वो चाहता है कि हम फिर से समाज में आ जाएं, तो इसके लिए उसको जातु जाति जोम संस्कार जो है वो करने पड़ते हैं। जैसे बिटलाहा के अगर वो चाहता है कि फिर से मैं संथाल समाज में आ जाऊं, तो उसको जाति जोम करना पड़ता है। ये एक संस्कार है जाति जोम। जहाँ तक मुझे पता है कि इसमें पूरे गांव को भोज कराना पड़ता है, कुछ ऐसे ऐसी कुछ है। अब क्या है बोंगा होड़। संथाल जनजाति में बोंगा होड़ किसे कहते हैं? तो सनातन संथालों को बोंगा होड़ कहा जाता है। जो, जो संथाल सनातन है तो उनको बोंगा होड़ कहा जाता है। बोंगा गुरु तथा हापड़ाम को इस ये किसे कहते हैं? तो पितरों तथा देवी देवताओं का, मतलब देवी देवताओं का संथालों को, देखिए फिर से मैं बोलती हूँ, बोंगा गुरु और हापड़ाम को किसे कहते हैं? तो पितरों को या फिर देवी देवताओं को बोंगा गुरु तथा हापड़ाम को कहते हैं। संथालों का ये मानना है कि किसी व्यक्ति या परिवार या गांव की कुशलता बोंगा गुरु तथा हापड़ामको की कृपा पर ही निर्भर करती है। अकाल महामारी के क्रोध से, मतलब आपका, मतलब अगर ये क्रोधित हो जाते हैं या गुस्सा हो जाते हैं तो गांव में अकाल आती है, महामारी आती है। तो बोंगा गुरु और हापड़ाम को जो है वो खुश रहते हैं तो चारों ओर शांति बनी रहती है, घर परिवार सुखी संपन्न रहता है, और क्रोधित होते हैं तो अकाल आता है, महामारी आता है। तो ये पुर, पुर, ये पितर हैं और ये देवी देवता हैं ये।
मांझी थान मैंने आपको बताया है कि ग्राम पंचायत की बैठक यहाँ होती है संथाल जनजाति में। एक शब्द है उमेहाड़। उमेहाड़ किसे कहते हैं संथाल जनजाति में? उमेहाड़ तो ईसाई संथाल को उमेहाड़ कहा जाता है। जो संथाल ईसाई हैं तो उसको उड़ेहाम कहा जाता है, उमेहाड़ कहा जाता है। नायके पुजारी होते हैं, संथाल जनजाति के पुजारी को नायके कहते हैं। संथाल जनजाति का सबसे इम्पोर्टेंट त्योहार होता है वो होता है सोहराई, जो कि अभी हाल ही में संपन्न हुआ है। आ, मुझे जहाँ तक याद है 16 जनवरी से हो सकता, हाँ शायद 16 जनवरी को था ये सोहराई। पूस माह में अक्सर ये लोग मनाते हैं। सोहराई त्यौहार संथाल जनजाति का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है। बाहा पर्व संथाल जनजाति के द्वारा फागुन माह में अभी आने वाला है, मार्च के समय में। बाहा पर्व संथाल जनजाति के द्वारा फागुन माह में साल वृक्ष के फूल उगते ही, जैसे ही साल वृक्ष में फूल आते हैं उसी समय में बाहा पर्व संथाल जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है। जैसे उरांव और मुंडा में सरहुल त्यौहार मनाया जाता है, वैसे ही संथाल जनजाति इसको बाहा पर्व के नाम से मनाते हैं। एक प्र, एक शब्द आता है परिसो। परिसो क्या होता है संथाल जनजाति में? तो संथाल के गोत्र को परिसो कहा जाता है। खंट किसे कहते हैं? तो जो उप गोत्र होता है उसको खंट कहते हैं। संथालों में कुल बारह गोत्र होते हैं। इनका जो मूल गोत्र है होता है वो होता है पांच, पांच, पांच मूल गोत्र होते हैं। संथाल के दो समूह होते हैं। कौन कौन से समूह होते हैं? एक तो देशवाली संथाल होते हैं और दूसरा खरवार या सोफाहोर संथाल होते हैं। संथाल के दो समूह हैं, देशवाली संथाल और खरवार या सोफाहोर संथाल। संथाल में दो होड़ का अर्थ है आ, दो संथाल में होर का मतलब होता है आदमी। जैसे कि होरो मतलब मनुष्य, मैंने आपको मुंडा जनजाति में बताया था, वैसे ही संथाल में होर का अर्थ होता है आदमी। संथाल में ऐसी मान्यता है कि ये पिल, पिलछू हरम और पिलछू बूढ़ी के संतान संतान है। संथाल जनजाति वो खुद को पिलछू हरम और पिलछू बूढ़ी के संतान मानते हैं। आतो किसे कहते हैं? तो गांव को आतो कहा जाता है। संथाल जनजाति में गांव को क्या कहा जाता है? तो आतो। बखरी क्या होता है संथाल जनजाति में? तो परिवार को बखरी कहा जाता है। वस्त्र और आभूषण हम लोगों ने जाना था, कुपनी और कान्या ये संथाल जनजाति के अधो वस्त्र हैं। कुपनी या कान्या, कुपनी या कान्या याद रखिएगा, ये अधो वस्त्र होते हैं। लंगोटी की तरह इसको पहना जाता है, कुपनी और कान्या इसको कहा जाता है। दहर और पाटका क्या होता है संथाल जनजाति में? दहड़ और पाटका क्या होता है? तो माथे पर बांधे जाने वाली जो पगड़ी होती है, जो पगड़ी सर पे बांधा जाता है उसको दहड़ और पाटका के नाम से जाना जाता है। पारहाड़ क्या होता है? पारहाड़ ये सारे शब्द आप नोट करिएगा। पारहाड़ ये क्या होता है? तो साधारण पाड़दार साड़ी जो होता है उसको पारहाड़, मतलब सिंपल बॉर्डर वाली जो साड़ी होती है उसको पारहाड़ कहा जाता है। पंची किसे कहा जाता है? पंची, पंची तो बाएं कंधे पर से पार करके, मतलब ये सीने को ढक करके जो पहना जाता है, जैसे कि दुपट्टा होता है ऐसे पहना जाता है उसको, तो उसको पंची कहते हैं। कुछ आभूषण के बारे में तो मैंने आपको बताया है, साकोम, खगा, हंसली, पानरा, बांक बंकी, बटरिया, ये सभी तो मैंने आपको पढ़ा दिया है। अब हम लोग जानेंगे एक त्योहार मनाया जाता है संथाल जनजाति में जिसका नाम है जामपाड़ त्योहार। जामपाड़ त्योहार ये कौन सा त्योहार है? अगर आपसे पूछ जाए जामपाड़ त्योहार तो आपने तो पहले मुझे नहीं लगता है कि अगर आपने किताब नहीं पढ़ी है उस तरीके से तो आपको ये पता होगा कि जामपाड़ त्योहार क्या होता है। जामपाड़ त्योहार जो होता है वो अगहन माह में मनाया जाता है। इसमें सुअर की बलि दी जाती है। इनमें एक त्योहार मनाया जाता है जिसको कहते हैं एरोक त्योहार। इसमें बी, ये बीज बोने की प्रथा है इस त्योहार में। एक त्योहार है हरियार त्योहार। फसलें अच्छी तरह से फले फूले इसकी प्रार्थना की जाती है इस त्योहार में। एक त्योहार संथाल मनाते हैं भाग सीम त्योहार, ये माघ माह में मनाया जाता है। सोहराई त्योहार मैंने आपको बताया पूस में मनाया जाता है। बाहा फागुन में मनाया जाता है जो कि होली के समय में ये त्यौहार मनाया जाता है। अब हम लोग जाने थोड़ा सा बिरहोर के बारे में। तो बिरहोर शब्द का मुंडारी भाषा में दो शब्द से ये बना हुआ है, बीर और होड़। बीर का अर्थ होता है जंगल और होड़ का अर्थ होता है आदमी। और एक बार एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है कि बिरहोर का अर्थ क्या होता है, तो ये होता है जंगल का आदमी। बीर का अर्थ होता है जंगल, होड़ का अर्थ होता है आदमी। ये बिरहोर जो है वो खाद्य संग्राहक जनजाति है, खाद्य को संग्रह करती है। ये दो तरह के होते हैं, एक तो उथलू होते हैं और दूसरा होता है जांघी। उथलू जो होते हैं वो घुमंतु बिरहोर होते हैं, घूमते हैं, और जांघी जो होते हैं वो अस्थायी जीवन जीते हैं। इनमें कुंबा कहा, कुंबा क्या होता है तो बिरहोर शंकु का आकार का इस तरीके के झोपड़ी बनाकर रहते हैं तो उसको कुंबा कहते हैं। शंकु आकार का इनका झोपड़ी होता है उसको क्या कहते हैं, कुंबा। बिरहोर जनजाति टंडा किसे कहते हैं, तो पांच या सात कुंबा, मान लीजिए कि ये देखिए यहाँ एक कुंबा, दो कुंबा, तीन, चार, पाँच, छः, सात, पाँच या सात कुंबाओं को मिला करके एक टंडा बनता है। ये झोपड़ी है तो ये मिला करके एक टंडा बनता है। खूंट किली तथा पा, पारिस, ये क्या होता है, वंशावली के लिए इसको प्रयोग में लाया जाता है, खूंट को या किली या पारसी, पारिस होता है। सदर बापला इनमें भी होता है, माता पिता के द्वारा ये विवाह को निश्चित किया जाता है। ये सबसे श्रेष्ठ विवाह है बिरहोर जनजाति का। कुछ हम लोग असुर जनजाति से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। ये भी ये असुर जनजाति झारखंड की सबसे प्राचीनतम जनजाति है और आदिम जनजाति है, अल्पसंख्यक जनजाति है।
इनमें सरही कुदसी क्या कहलाता है? सरही कुदसी, ये हम लोग जानेंगे। तो एक विशिष्ट पर्व होता है असुर जनजाति में, जिसको सरही कुदसी के नाम जाना जाता है। लोहा गलाने के उद्योग में उन्नति के लिए इसमें प्रार्थना की जाती है, क्योंकि असुर जनजाति का जो प्रमुख पेशा जो होता है वो लोहा गला करके औजार बनाने का होता है। तो सुरही कुदसी त्योहार मना करके ये लोहा गलाने के उद्योग में उन्नति के लिए ये कामना करते हैं। इनमें जाट असुर होते हैं। ईसाई धर्मावलंबी असुर को क्या कहते हैं? जाट असुर। जो ईसाई धर्म को मानने वाले असुर होते हैं उसको जाट असुर कहते हैं। और असुर जनजाति लोलो घोट जोमेकू, लोलो घोट जेमेकू किसे कहते हैं? तो दिन के भोजन को लोलो घोट जोमेकू कहा जाता है। हड़िया दो प्रकार के इनमें हो, हड़िया के दो प्रकार के, मतलब हड़िया जो पेय पदार्थ है, प्रमुख पेय पदार्थ है झारखंड का, जिसको हड़िया कहते हैं, तो वो दो तरह का होता है। कौन कौन सा होता है? एक बीरो हड़िया, एक भरनी हड़िया। बीरो हड़िया क्या होता है? इसका सेवन दवा के रूप में होता है। अब भरूनी हड़िया जो होता है इसका सेवन नशे के लिए किया जाता है। तो ये सभी आपने जाना कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट, एक्स्ट्रा इफेक्ट वाले क्लास हैं ये, और आगे भी इस तरीके के क्लास जो हैं वो जारी रहेंगे। कल की क्लास में या फिर अगर मेरे नोट्स रेडी हो जाते हैं विल्किंसन एक्ट पे तो कल क्लास ले लूँगी। अगर मान लीजिए किसी तरीके से अगर कल क्लास के नोट्स तैयार नहीं हो पाए तो मैं परसों इसके क्लास ले लूँगी। अगर जितने भी बन जाते हैं यूट्यूब पर मैं उसको अपलोड कर दूँगी। और आप सभी जो हैं, यदि आज जो मैंने क्लास लिया है, अगर आप चाहते हैं कि इसके पीडीएफ लेना तो आप स्टडी विद Smriti JPSC वाले ग्रुप में शामिल हो जाइए, वहाँ पर आपको इसके क्लास मिल जाएंगे। और कोर्स भी आप ले सकते हैं JPSC के प्रीलिम्स के, जो कि धुरीना ऐप पर चल रहे हैं और ऑफर चल रहा है। तो 25 फरवरी के रात के 12 बजे तक ये ऑफर रहेगा। JPSC के PT के फुल कोर्स जो है 999 में, मुझे नहीं लगता कि इससे भी कम होंगे प्राइस, क्योंकि ये मिनिमम है अपने स्तर पे, क्योंकि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं और इसमें बहुत सारे शिक्षक मिल करके कोर्स को तैयार कर रहे हैं, तो आप वो मुझे लगता है कि वो डिज़र्व भी करते होंगे सारे शिक्षक। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।